नमस्कार दोस्तों, मेरे हाथ में ये छोटी सी आप चक्की देख रहे होंगे। चक्की का उपाय, क्या उपाय है ये चक्की का? क्या ये हमारे जीवन में परिवर्तन लेकर आता है? कैसे इस उपाय को किया जाता है? क्यों हमें चक्की रखना घर में बहुत ज़रूरत है? क्योंकि आजकल के मॉडर्न समय में हम चक्की, बहुत सारी चीज़ें हम भूल चुके हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से। हम उन चीज़ों को एक्सक्लूड कर चुके हैं, यानी कि उन्हें हम निकाल चुके हैं। जब चीज़ें ही हमारे जीवन से निकल चुकी हैं तो परेशानियाँ तो नेचुरली आएंगी और वही चीज़ें घूम फिर कर हमारे उपायों का रूप ले रही हैं। जो हम घर से निकाल रहे हैं उन्हीं का ही हमें मजबूरी में अब साथ करना पड़ रहा है, साथ करना पड़ रहा है। ये चक्की तो बहुत बड़ी होती है, ये मेरे हाथ में छोटी चक्की क्यों है, इतनी छोटी चक्की? और इसमें बिल्कुल वही चीज़ें हैं जैसा कि चक्की में होना चाहिए अनाज डालने के लिए यहाँ पर ये, और इसके साथ साथ अगर हम इसे खोल के देखें तो इसमें दांत भी आपको दिखाई देंगे जो कि चक्की के अंदर होते हैं। और कैसे हमें ये उपाय करना है इसके बारे में मैं आपको समझा देता हूँ। तो दोस्तों, चक्की चक्की बहुत से प्रांत ऐसे हैं हमारे भारतवर्ष में जहाँ पर चक्की की पूजा की जाती है। अब चक्की चक्की की अगर हम बात करें तो चक्की में देखिए दो पार्ट होते हैं, यानी कि दो हिस्से। अगर हम दो हिस्सों की बात करें और दो हिस्से मिलकर एक चक्की बनती है। आप इस चीज़ का थोड़ा लॉजिक समझिए कि दो हिस्से मिलकर एक चक्की बनती है, यानी कि बिना एक पार्ट के, यानी कि अगर इसका एक पार्ट नहीं है तो ये चक्की किसी काम की नहीं। इसीलिए इसके लिए दो पार्ट का होना ज़रूरी है। और दो दो मिलकर जब भी कोई एक चीज़ बनती है तो वो भगवान शिव और माता पार्वती का स्वरूप कहलाई जाती है। अब ये अर्धनारेश्वर आपके घर में इस तरह से चक्की होगी तो आपके घर में स्वयं भगवान शिव और माता पार्वती का वास होगा। अब चक्की चलना, चक्की चलाने का जो एक लॉजिक की अगर हम बात करें, चक्की कब चलती है? चक्की तभी चलती है जब घर में अनाज होता है। इंसान कुछ कमाता है, घर में लेकर आता है, घर के भंडारे भरते हैं, घर के आपके कुठले या फिर आप जिसे हम कहते हैं अनाज स्टोर करने वाली जो आपके घर में एक स्टोरेज सिस्टम होता है वहाँ पे अनाज होते हैं। तो इसी का एक जिसे हम कहते हैं घर में अनाज का होना, घर में ये सब चीज़ें होना सुख संपत्ति का एक हमें इंडिकेशन देते हैं कि ये घर घर जो है संपन्न है, इसके घर में अनाज की कमी नहीं है, घर में चक्की चलती है, चक्की चलाने वाले भी हैं, यानी कि ये एक संपन्न परिवार कहलाता है। अब चक्की के बारे में अगर हम सोचें, चक्की चक्की देखिए क्या है। चक्की अगर मान लीजिए कुंडली के अनुसार अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें सूर्य के अनुसार भी घर में चक्की रखनी है। अगर मान लीजिए शुक्र और बुध का कहीं पर योग है, तब हमें कुंडली के अनुसार कहीं पर चक्की रखनी है। डायरेक्शन भी यहाँ पर स्पेसिफिक है। और कई बार सूर्य और बुध कहीं पर कुंडली में कहीं गलत खाने में चले जाएं, तब हमें कुंडली में उपाय के अनुसार हमें यहाँ पर चक्की घर में स्थापित करने के लिए बोला जाता है। किसी की शादी नहीं हो रही है या फिर किसी के रिश्ते आते हैं टूट जाते हैं, कुंडली में मंगल दोष है, मंगल बुध की युति है, तब उस केस में चक्की, आपको चक्की का उपाय करना है। मंदिर में चक्की दान करनी है, वो तब चक्की दान करनी है। देखिए, चक्की के बहुत से कारण हैं। अगर हम घर की बात करें तो घर में भी चक्की यूज़ होती है। अगर हम जेल खाने की बात करें तो जेल खाने में भी चक्की चलाई जाती है। अगर आपकी कुंडली में कोई ऐसे योग बन रहे हैं या फिर आप ऐसी परेशानियों से जूझ रहे हो जो आपको जेल की हवा खिला सकती हैं, कोर्ट कचहरी के झंझट कहीं पे पड़े हुए हैं, तब चक्की का उपाय होता है। अब ये सभी उपाय करने हैं तरीके से, वही तरीका मैं आपको समझाने वाला हूँ कि कैसे किया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बिना कुंडली के बारे में, यानी कि कुंडली जिनके पास नहीं है वो कैसे उपाय करें। देखिए, घर में चक्की रखना, हर एक के घर में चक्की होना एक शुभता का प्रतीक है। अगर आपके घर में रिजक आमदनी कहीं पर परेशानी आ रही है, आपको करियर लाइफ की कहीं पर परेशानी आ रही है, तो आपके घर में एक चक्की का होना बहुत ज़रूरी है। और ये चक्की आपके घर में होगी तो आपके घर में जिसे कहते हैं करियर लाइफ भी सही रहेगी, क्योंकि शुक्र और बुध मिलके एक पॉजिटिव सूर्य बनता है। पॉजिटिव सूर्य आपकी कामकाज, आपके राज दरबार, आपकी एक सोशल लाइफ, ओवरऑल चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। अगर आपने शुक्र और बुध के इस योग को मिलाकर सूर्य को सही कर लिया तो सूर्य के दोष से भी आपको बचाव हो जाता है। और अगर मान लीजिए किसी की शादी नहीं हो रही है तो शादी के लिए सिंपल आप एक उपाय और कर सकते हैं कि आप एक ऐसी चक्की लीजिए, मंगलवार के दिन जाके मंदिर में आप ये जाके डोनेट कर दीजिए। अगर आपके कहीं से मंगल की खराबियाँ आ रही हैं कुंडली के अंदर, आप कहीं पर मंगल दोष से प्रभावित हैं, तब ऐसा उपाय कर सकते हैं। कहीं पर आपके ऊपर जेल के जाने के योग बन रहे हैं तो ऐसी चक्की लीजिए और चक्की लेकर आपको बुधवार के दिन जाके जल प्रवाह कर देनी है या फिर मंदिर में जाकर आप रख दीजिए। और अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में बुध और शुक्र का योग है या फिर सूर्य खाना नंबर 12 में है या फिर कहीं पर सूर्य आपकी कुंडली में ख़राब हो रहा है, तब इस केस में शुक्र और बुध को मिला के, जो कि चक्की का उपाय कहलाता है। अब आप समझ गए होंगे कि चक्की के उपाय के कितने फ़ायदे हैं, क्यों हमें ये करना है। देखिए, चक्की बहुत लोगों ने मंगाई पर उनको बड़ी बड़ी चक्कियाँ भी भेजी गई, पर प्रॉब्लम ये आती है कि इतनी बड़ी चक्की रखें कहाँ, जगह भी चाहिए। अब ये चक्की तो आप चाहे तो शो केस में रख सकते हैं, चाहे आप अपने कहीं पर भी सजा के रख सकते हैं। एक छोटी सी चक्की कम जगह लेने वाली और देखने में भी सुंदर और आपके उपाय का काम करने योग्य भी ये चक्की है।
अब ये सभी चक्कियाँ जो हैं छोटे छोटे आकार की इसीलिए बनाई गई क्योंकि आजकल जगह की प्रॉब्लम है, या तो ये जगह की प्रॉब्लम के कारण ही ये छोटी चक्की बनानी पड़ी। छोटी चक्की का उपाय आप एक तरीके से नहीं, बहुत से तरीक़ों से कर सकते हैं। आप अपने घर में इसे साउथ ईस्ट या फिर साउथ वेस्ट के डायरेक्शन में रखिए और घर में रखी गई चक्की आपका चौथा खाना भी दर्शाती है। जहाँ पर सूर्य बुध के, अगर मान लीजिए कुंडली में आपके सूर्य बुध का योग है और कहीं पर सूर्य बुध खराब हो रहे हैं, सूर्य बुध खराब होने पर मंगल बद हो जाता है क्योंकि सूर्य बुध एक पॉजिटिव मंगल बनता है। अगर मंगल कहीं पर ख़राब है तब इस केस में आपको चक्की का उपाय करना है। घर में आप इसे साउथ ईस्ट या साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में आप रखिए और इसको चला भी सकते हैं। देखिए क्योंकि ये पत्थर हैं और इसमें आप यहाँ से दाना डाल सकते हैं, यानी कि आप इसको चला सकते हैं और इसको चाहे तो आप हैंडल से घुमाइए, चाहे आप इसको ऐसे दबा के भी घुमा सकते हैं। घुमा के जो भी इसमें से निकलेगा वो बाहर आप पक्षियों को डालिए या फिर अपने घर के खाने में आप उसमें मिला सकते हैं, यानी कि दलिया टाइप का बन जाएगा। देखिए पूरी चक्की तो नहीं है, पूरी चक्की का सेटअप काफ़ी बड़ा होता है और यहाँ पर हमें सिर्फ उपाय के हेतु यानी कि उपाय के पर्पज़ से ही ये चीज़ें रखनी है। तो इतनी बड़ी चक्की अगर मैं इसकी बात करूं तो ये इसकी चौड़ाई जो है 9 से 10 सेंटीमीटर के आसपास आएगी। कुछ चक्कियां छोटी भी हो सकती हैं, थोड़ी बहुत बड़ी भी हो सकती हैं और इसका वज़न लगभग 1 से 1.5 किलो 2 किलो के आसपास इसका वज़न होगा। और आपके घर में रखी हुई चक्की ये 100% आपको पॉजिटिव रिज़ल्ट देगी, क्योंकि देखिए ये सब हैंडमेड जो है चीज़ें बनाई गई हैं। यहाँ पर पत्थर भी उसी तरीके से लिया गया, पूरी कारीगरी की गई है, जो छोटे छोटे कारीगरी जो है इसमें की गई है और वो कारीगरी काफ़ी मेहनत वाली होती है। बाकी इसको आप सजा भी सकते हो, किसी भी तरीके से पेंट वगैरह कर सकते हो। घर में आपके ज़रूर ही चक्की होनी चाहिए, क्योंकि पहले समय में ये सब चीज़ें घर में हुआ करती थी। सुबह सुबह चक्की चला करती थी, आप लोग काम पर जाया करते थे, यानी कि एक तरीके से एक रोटेशन, एक रोज़मर्रा का नियम होता था कि एक चीज़ें चलती थी। पर ये सब कुछ आजकल के टाइम में ख़त्म हो चुका है। आजकल इलेक्ट्रिक चक्कियाँ आ गई हैं, कुछ और आ गया है। आप पिसा पिसाया आटा लेते हो, कुछ भी करते हो, आपकी कुंडली में बुध खराब है तो इसमें आप साबुत मूंग डालकर आप इसको हाथ से दबा के पीसिए और जो दाना निकले थोड़ा बहुत मिलाकर आप पक्षियों को डालते रहिए। ये चक्की रोज़ ही चलाते रहें, चाहे आपके घर की महिलाएं चलाएं चाहे आप चलाएं, तो इससे काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। तो दोस्तों ये एक है तो छोटी सी रेमेडी, हमने इसका रूप बदल लिया है। बस रेमेडी का जो एक बेस और एक जो लय होनी चाहिए वो ख़राब ना हो, हमने सभी चीज़ें वही इस्तेमाल की हैं। आजकल की मॉडर्नाइजेशन के अनुसार उन चीज़ों को हमने थोड़ा सा फेरबदल करके हमने उपाय का पूरा उसी तरीके से उपयोग किया है।
तो किसी भी तरह से परेशानी आ रही है, देखिए आप सभी चीज़ों को अगर भूल जाएं और सीधा सा ये आप समझें कि आपके घर में चक्की होनी चाहिए तो होनी चाहिए, क्योंकि इससे ओवरऑल चीज़ें सही होती हैं। शुक्र भी सही होता है, मंगल भी सही होता है, आपका सूर्य भी सही होता है और इन ग्रहों का सही होना हमारी कुंडली में बहुत ज़रूरी है। जिनकी कुंडली है या नहीं भी है वो भी इस तरह से चक्की मंगाकर, प्राण प्रतिष्ठा की हुई चक्की मंगा के घर के साउथ वेस्ट या साउथ ईस्ट में ज़रूर ही इसको स्थापित कर दें और जब चलानी हो तब उठाएं और वापस वहीं पर रख दीजिए। इसको रोज़ाना करते रहिए। आप देखिए दिन दोगुनी रात चौगुनी आप किस तरीके से परेशानियों से निकलते हैं और आप तरक्की भी करोगे, आपकी आमदनी डेली सेविंग्स भी बढ़ेंगी। तो दोस्तों आपके घर में कैसे शुभता आए इसके लिए आप जतन करते रहिए। बाकी मैं आपके लिए ऐसे ही नई नई इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आगे दीजिए। नमस्कार।